नमस्कार, देख रहे हैं ज्योतिष का स्पेशल कार्यक्रम पितृ ऋण। खास तौर पर मैं हूं आपके साथ आपका AstroFriend Santosh Santoshi. जैसा कि आप लोग को पता है कि पितृपक्ष इस बार 20 सितंबर से 6 अक्टूबर तक रहेगा। 20 सितंबर पूर्णिमा का श्राद्ध से आरंभ होगा। 30 सितंबर को नवमी का श्राद्ध है और 30 सितंबर से 6 अक्टूबर सर्वपितृ अमावस्या को पूर्णाहुति होगी। एक बृहत पितृ ऋण यज्ञ का आयोजन जो हम गया जी में करेंगे, जहां पर पितृ ऋण के शांति के लिए pinddaan प्लस भागवत पाठ का भी सम्यक आयोजन होगा। आपके पास बहुत बड़ा अवसर है, आप इस आयोजन का हिस्सा ले सकते हैं, बन सकते हैं। कैसे बनना है, क्या करना है, पूरी विस्तृत जानकारी nine nine one zero two nine one eight five zero, nine five six zero double four seven triple zero पर कॉल या व्हाट्सअप करके ले सकते हैं। हम आपके साथ रहेंगे, हम आपके साथ जुड़े रहेंगे, किसी तरह की समस्या नहीं होने पाएगी। रहने की भी व्यवस्था वहाँ पर रहेगी। और सबसे बड़ी चीज़ है कि यह सात पीढ़ियों तक चलता है। अगर आपने अभी तक, मान लीजिए आप विदेश चले गए, पिताजी मरे, नहीं जा पाए गया जी, आपका कोई इष्ट मित्र यार है, बहुत परेशान चल रहा है, यकीन मानिए पितृ ऋण जरूर होगा। आपकी कुंडली को निर्बल करने के लिए सूर्य अगर पीड़ित है तो इससे बड़ा दोष नहीं लगता है। तो एक ऐसे अवसर का लाभ अगर आपको लेना है तो आपके पास बहुत बड़ा मौका हम दे रहे हैं। और इस बार के बाद आप लोग को तो पता ही है कि हमने फिल्में बनानी शुरू कर दी है, तो पता नहीं अगले वर्ष फिर आप लोगों का सानिध्य रहेगा कि हम व्यस्त रहेंगे अपने अगले प्रोजेक्ट में। तो देख लीजिए, इस बार मौका बहुत अच्छा हम आपको दे रहे हैं पितृ ऋण शांति के लिए। अ, बुकिंग कराने का बहुत अच्छा अवसर है आपके पास। आप nine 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 zero two four zero nine nine पर भी आप व्हाट्सअप कर सकते हैं, मैसेज कर सकते हैं और पितृ ऋण शांति करा सकते हैं। अगर किसी का बच्चा शिक्षा से भी जी चुरा रहा तो भी पंचम भाव पीड़ित है, इसका भी बहुत बड़ा देख लीजिए, जिसके भी जन्मांक में पितृ ऋण होगा और पितृ ऋण की प्रबलता होगी, वो शिक्षित नहीं होगा, पढ़ने में उसका मन ही नहीं लगेगा और मन लग भी गया तो उस शिक्षा का उपयोग नहीं कर पाएगा। डिग्री पीएचडी तक की और आदमी हल जोते, खेती करे, कोई सुख नहीं। एक किसान को देखिए आप, एक किसान को देख लीजिए, सामान्यतया वो बिजनेस वाले किसान की बात मैं नहीं कर रहा हूँ, जो हम लोग के क्षेत्र में किसान है, चालीस साल में साठ साल जैसा शरीर बन जाता है। पितृ ऋण है, शर्तियाँ, शर्त लगा लीजिए। वजह था पहले के समय में due to so many reasons परिवार का एक व्यक्ति ही गया ठाकुर द्वारा जाता था, कोई व्यवस्था नहीं होती थी, कोई साधन नहीं, पैदल आदमी जाता था। 90% लोग वापस नहीं आते थे, ख़त्म हो जाते थे रास्ते में ही। इसीलिए लोग जब गया जी ठाकुर द्वारा जाते थे तो आ, रोना पीटना पड़ जाता था, गांव में मातम आ जाता था जैसे। ये वक्त था, अब वो नहीं है। अब आप शांति के साथ जा सकते हैं, pinddaan कर सकते हैं, पितरों की शांति करा सकते हैं। मैं इसीलिए वहीं भागवत भी करवा रहा हूँ, क्योंकि इसमें व्यवस्था होती है कि आप गया जी pinddaan के बाद भागवत जब तक ना सुन ले तब तक पलंग पर नहीं बैठ सकते। आदमी तखत पे बैठता है, नीचे बैठता है। तो मैं वहाँ भागवत भी करवा रहा हूँ। मतलब एक पंथ दो काम, आप पूरी तरह से शांति कर लेंगे पितरों की। तो मौका कम है, इक्यावन लोगों का ही रजिस्ट्रेशन चल रहा है, मैंने आपको बताया था। जल्दी करें और रजिस्ट्रेशन की क्रिया चल रही है। Thank you so much प्यार के लिए। नमस्कार, श्री कृष्णा, श्री राधे। बुकिंग करा लीजिएगा 30 सितंबर से 6 अक्टूबर 2021 नंबर चल रहा है। Thank you, नमस्ते।